हेलो, गुड आफ्टरनून दोस्तों। और आज हम पढ़ रहे हैं science and technology for RS के लिए। तो सबसे पहले हम जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो साइंस के स्टार्ट करेंगे, और उसके बाद हम साइंस के अंदर सबसे पहले हम बायोलॉजी देखेंगे, फिर हम फिजिक्स देखेंगे, फिर हम केमिस्ट्री देखेंगे। और एज पर सिलेबस हम आपकी जो कंप्लीट प्रिपरेशन मैं आपको यहाँ पे करवाऊँगा। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जैसे आपके बायोलॉजी का पार्ट है, एक तो एवरीडे साइंस जिसमें आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सारे आ जाते हैं, food and nutrition, blood group, R H factor ये भी बायोलॉजी का पार्ट है, health care, infection, infection, non infectious and zoonotic disease ये भी आपका इसका बायोलॉजी का पार्ट है। तो ये जो सिलेबस है ये तो है प्री का, और ये है आपके नीचे मेंस का। तो अगर मेंस की बात करें तो मेंस में भी आपके केमिस्ट्री भी है, फिजिक्स भी है, बायोलॉजी भी है, द सेल, कंप्यूटर साइंस भी है, कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन साइंटिस्ट भी है, स्पेस टेक्नोलॉजी भी है, डिफेंस टेक्नोलॉजी भी है। ठीक है, तो हम ये एक एक करके हम ये सारे के सारे टॉपिक क्या कवर करेंगे। तो आज ये हमारा जो लेक्चर है वो इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, जिसके अंदर हम जानेंगे कि हम क्या-क्या पढ़ेंगे साइंस के अंदर, कैसे कैसे पढ़ेंगे। और उसके बाद हम साइंस का आज बेसिक टॉपिक लेंगे। आज हम जैसे कि digestive system से स्टार्ट करेंगे, जिसमें आज हम बात करेंगे माउथ में, माउथ की बात करेंगे तो उसकी यानी टीथ और टंग के बारे में हम बात करेंगे कि टीथ क्या होता है, कितने होते हैं, इंसीजर, प्रीमोलर वगैरह क्या चीज़ें होती हैं, ये चीज़। तो अगर बात करें हम बेसिक ऑफ एवरीडे साइंस, ये तो मैंने बता ही दिया कि हमारे तीन पार्ट में बेसिक्स ऑफ एवरीडे साइंस में फिजिक्स भी आता है, केमिस्ट्री भी आता है, बायोलॉजी भी आता है। बायोलॉजी को फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है, एक तो जूलॉजी, एक होता है बॉटनी। बॉटनी यानी एक तरह से हो गया वनस्पति विज्ञान यानी रिलेटेड टू प्लांट, जूलॉजी यानी ये हमारा हो गया रिलेटेड टू एनिमल। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बायोलॉजी। बायोलॉजी के अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे? जूलॉजी के अंदर हम पढ़ेंगे ह्यूमन फिजियोलॉजी, जेनेटिक्स यानी आनुवंशिकता, एनिमल क्लासिफिकेशन जंतुओं का वर्गीकरण, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ एनिमल यानी जो कि आर्थिक महत्व के हमारे पास में कौन कौन से जानवर हैं। इसी तरह से वनस्पति विज्ञान यानी बॉटनी के अंदर हम पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी यानी प्लांट कैसे काम करता है, सेल साइंस यानी कोशिका विज्ञान, प्लांट क्लासिफिकेशन यानी ये अपने पादप का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन एक तरह से, और प्लांट ऑफ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस यानी जो भी हमारे इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट है उनके बारे के अंदर जानेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जूलॉजी। जूलॉजी के अंदर हम सबसे पहला टॉपिक है हमारा ह्यूमन फिजियोलॉजी, उसके बाद हम फिर जेनेटिक्स में जाएंगे, उसके बाद हम फिर एनिमल क्लासिफिकेशन पे जाएंगे और उसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पे जाएंगे। तो सबसे बड़ा टॉपिक है आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी, और सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन भी यही पूछे जाते हैं। अब ह्यूमन फिजियोलॉजी का मतलब होता है कि ह्यूमन की जो बॉडी है वो कैसे कैसे वर्क करती है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, है ना। तो एक एक चीज़ के बारे में हम खुल के यहाँ पर बात करेंगे। जैसे फर्स्ट ही आता है न्यूट्रिशन सिस्टम। अब न्यूट्रिशन सिस्टम में हम डिसाइड करेंगे कि पहले तो कितने तरह के होते हैं, ऑटोट्रॉफ कौन होते हैं, हेटरोट्रॉफ कौन होते हैं, कौन अपना खाना स्वयं बना सकते हैं, कौन नहीं बना सकते। जब हम ये बात कर लेंगे तो फिर हम खाने की बात करेंगे कि खाना हमारा मुख से लेके जब तक वापस एक्सक्रीट करते हैं तब तक कितने कितने प्रोसेस से गुजरता है, है ना। उसमें कौन कौन से हमारे जो शरीर के बॉडी के पार्ट्स हैं वो यूज़ में लिए जाते हैं, कौन कौन से एंजाइम आते हैं, कौन कौन से वो हार्मोन होते हैं, कहाँ कहाँ से रिलीज़ होते हैं, उनका क्या क्या असर होता है, कैसे हमारे खाने का पाचन होता है, digestion होता है, और अगर digestion प्रॉपर ना हो तो क्या होता है, ये सारी सारी चीज़ें हम किस में जानेंगे, न्यूट्रिशन सिस्टम में। जब न्यूट्रिशन सिस्टम ओवर हो जाएगा फिर हम बात करेंगे हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम, क्योंकि जो भी हमने खाना खा लिया है वो खाना खा तो लिए, पचा तो लिया, लेकिन उसके एनर्जी, अगर उसे हमें एनर्जी लेनी है तो हमें उसका क्या करना पड़ेगा, कंबशन। जब ग्लूकोज को हम ऑक्सीजन के साथ कंबशन करेंगे तभी तो एनर्जी रिलीज होगी, तो उसके, उसके पढ़ेंगे हम रेस्पिरेटरी सिस्टम। फिर हम पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम कि भाई जब खाने को हमारा ब्लड के अंदर डाल दिया, ब्लड में ऑक्सीजन भी मिक्स हो गई, तो वो फिर ब्लड हमारा शरीर के अंदर कैसे रोटेट होता है, है ना। तो फिर हम वो जानेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम। फिर सब कुछ हो गया है तो फिर हमारा जो भी वेस्टेज है, चाहे यूरिन हो, है ना, तो वो हम कैसे एक्सक्रीट करेंगे, तो हम फिर हम बात करेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम की। इसी तरह से फिर हम बात करेंगे हमारे स्केलेटन सिस्टम की, हमारे कितनी बोन्स है, कहाँ पर है, ठीक है। इसी तरह से हम पढ़ेंगे endocrine system. Endocrine system very very important system की भी कौन सी ग्लैंड कहाँ पर है, उनसे क्या क्या रिलीज होता है। नर्वस सिस्टम की बात करेंगे, इसी तरह से रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करेंगे और एजिंग की बात करेंगे। तो आज हम सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं इसके अंदर हमारा न्यूट्रिशन सिस्टम। तो न्यूट्रिशन सिस्टम की बात करें तो ये दो टाइप का होता है न्यूट्रिशन सिस्टम, एक होता है ऑटोट्रॉफ, एक होता है हेटरोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ का मतलब होता है स्वपोषी, यानी कि जो अपना पोषण स्वयं कर सकते हैं, यानी जो अपना फूड है वो खुद बना सकते हैं, है ना। Make food own by photosynthesis और केमिकल सिंथेसिस, यानी फॉर या तो फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना खाना बनाए या केमिकल सिंथेसिस के थ्रू अपना खाना बना ले। और हेटरोट्रॉफ उनको कहते हैं कि जो अपना खाना स्वयं नहीं बना सकते हैं, यानी डायरेक्टली और indirectly depend on other for food. तो ठीक है, तो ऑटोट्रॉफ की बात करें तो do not depend on others for food, और उसके एग्जाम्पल क्या है, जैसे ग्रीन प्लांट, हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस से अपने सूर्य की किरणों की उपस्थिति के अंदर अपना खाना बनाते हैं, आप जानते हो। Diatom, blue green algae, chemical synthesis bacteria, है ना। तो ये हमारे किसके एग्जाम्पल है, ऑटोट्रॉफ के। इसी तरह से हेटरोट्रॉफ के जो कि अपना खाना खुद नहीं बना सकते, है ना। तो हम भी अपना खाना खुद नहीं बनाते ना, आदमी भी अपना खाना नहीं बनाता, जानवर भी, गाय भैंस भी अपना खाना नहीं बनाते। तो इसकी क्या कैटेगरी हो गई कि हेटरोट्रॉफ कौन कौन है। हेटरोट्रॉफ में सबसे पहले बात करें हम हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स का क्या मतलब है, ओनली डिपेंड ऑन प्लांट, यानी केवल और केवल पेड़ पौधे ही खाते हैं, यानी प्योरली शाक खाते हैं, यानी वेजिटेरियन है। तो वो हमारे कौन कौन से, गोट है, हॉर्स है, काउ है, एटसेट्रा।
इसी तरह से बात करें कॉर्निवोर्स। कॉर्निवोर्स का मतलब है ओनली डिपेंड ऑन मीट, यानी केवल और केवल मांसाहारी प्रवृत्ति के लोग, यानी केवल क्या खाते हैं, मांस खाते हैं। एग्जाम्पल क्या हमारे टाइगर। तीसरी बात करें ओमनीवोर्स। ओमनीवोरस का मतलब हो गया सर्वाहारी, यानी जो कॉर्निवोरस का भी काम कर सकता है और हर्बीवोर्स का भी काम कर सकता है, यानी जो शाकाहारी भी खा सकता है, जो मांसाहारी भी खा सकता है, जो जैसा मिला दोनों में से उसको वो खा सकता है। तो ये क्या कहता है भाई, depend on plant as well as meat. Example है जिसका ह्यूमन है, डॉग है, कैट है, एटसेट्रा। अब इसी तरह से नेक्स्ट है कैनिबल्स। कैनिबल का मतलब है ऐसे जानवर जो खुद अपने ही तरह के जानवरों को खा जाते हैं, मतलब अपनी कैटेगरी के लोगों का शिकार करना। इसी तरह से नेक्स्ट आते हैं कॉप्रोजोइक। कॉप्रोजोइक का मतलब होता है लिविंग इन फीसेस या डंग, एक तरह से जो गंदगी में रहते हैं उनको क्या किस कैटेगरी में डालते हैं हमने, कॉप्रोजोइक, जिसका एग्जाम्पल है पिग। अब हम नेक्स्ट बात करें हमारे Digestive System की। ये तो हमने बात कर ली न्यूट्रिशन में कि पहले खाना कौन अपना बनाएगा कि नहीं बनाएगा, फिर खाएंगे तो सारे, चाहे जो खुद बना के खाए चाहे किसी का बनाया हुआ खाए। तो अब हमने ये बात कर लिया कि भाई कौन कैसा क्या बनाएगा। बनाने के बाद अब हम बात करते हैं इसको खाने की। तो हमारा जो ह्यूमन का Digestive System है उसके दो मेन पार्ट है। एक होता है हमारा एलिमेंट्री कैनाल और दूसरा होता है हमारा डाइजेस्टिव ग्लैंड। एलिमेंट्री कैनाल क्या करती है, हमारा उस खाने को, ऑब्वियस सी बात है, उस पूरे शरीर में जहाँ जहाँ से भी वो बॉडी में पास होगा वहाँ तक ले जाने का काम कौन करेगी, एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू जाएगा, तो वेरी इंपॉर्टेंट। और दूसरा होता है हमारा डाइजेस्टिव ग्लैंड। जब एलिमेंट्री कैनाल से खाना हमारे बॉडी के पार्ट्स में मूव कर रहा है तो हमारे जो उसके अंदर डाइजेस्टिव ग्लैंड है वो उसको क्या काम करती है, पचाने का काम करती है। तो वो खाना हमारे शरीर में पचेगा कैसे, डाइजेस्ट कैसे होगा, ये हम किससे जानेंगे, डाइजेस्टिव ग्लैंड से। तो अगर सबसे पहले हम बात करें एलिमेंट्री कैनाल की, एलिमेंट्री कैनाल की हमारे शरीर में लेंथ कितनी होती है, eight to ten metre from mouth to anus tube, ठीक है। कितनी लेंथ होती है, eight to ten metre. Generally ये क्या होती है, बड़ी होती है, तो ये हमारे शरीर में क्या एक तरह से छोटी है, स्मॉल इन साइज है। इसका स्मॉल बताता होना बताता है कि आदमी की कैसी कैटेगरी है, कॉर्निवोरस कैटेगरी, यानी ह्यूमन जो है बाय डिफॉल्ट जो बर्थ से है वो किस कैटेगरी के अंदर आता है, कॉर्निवोरस कैटेगरी के अंदर। अगर ये लंबी होती है तो इसका मतलब कैसे होते हैं हम, वेजिटेरियन। तो हम यानी इससे क्या साबित होता है कि अगर एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ आठ से दस मीटर, यानी हम किस कैटेगरी के हैं, कॉर्निवोरस कैटेगरी के। ये साम हमने आपके सामने एक ये ह्यूमन का डायग्राम बनाया है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। और ये सारी चीज़ों में यानी एलिमेंट्री कैनाल, ये एलिमेंट्री कैनाल है आपकी माउथ से लेके ये एनस तक। तो इस माउथ से लेके एनस तक आपका जो फूड है वो किस किस तरह से प्रोसेस करता है वो हम सारा जानेंगे टॉपिक वाइज, एक एक चीज़ हम, हम सारी एक एक चीज़ पढ़ेंगे। हम टंग भी पढ़ेंगे, टीथ भी पढ़ेंगे, तो यूवुला भी पढ़ेंगे, एसोफेगस भी पढ़ेंगे, एपिग्लोटिस भी पढ़ेंगे, gall bladder, liver, mesentery, appendix, anus, large intestine, small intestine, pancreas, stomach, diaphragm सारे पढ़ेंगे। हम इन सब का एक एक का यूज़ देखेंगे कि जैसे सबसे पहले हमारा खाना खा गया तो खाना हमारे टंग के ऊपर रखा, टंग के ऊपर रखा तो फिर टंग के अंदर हमारी ये क्या होती है, लार होती है। लार के अंदर यानी एक तरह से सलीवा होता है। सलीवा के अंदर हमारे कौन से एंजाइम पाए जाते हैं जो खाने से बैक्टीरिया को मारते हैं, ये चीज़ हम जानेंगे। टीथ हमारे कैसे होते हैं, टीथ का डेंटल का फॉर्मूला एग्जाम में पूछ लिया जाता है। डेंटल फार्मूला फॉर एडल्ट क्या होता है, डेंटल फार्मूला फॉर किड्स क्या होता है। फिर जब हमारा मुंह से उसने चबा के खाने को यहाँ भेज दिया तो फिर एपिग्लोटिस क्या होता है, हमें कभी कभार हिचकी आ जाती है, हिचकी हमें क्यों आती है, खांसी क्यों आती है खाना खाते टाइम, उसमें एपिग्लोटिस का क्या योगदान है, ये चीज़ देखेंगे। जब यहाँ से हो गया फिर हमारा खाने के अंदर स्टोमक के अंदर चला गया। स्टोमक के अंदर हम बात करेंगे कि भाई हमारा यहाँ खाना कितनी देर रहता है, किसी आदमी को उल्टी होती है तो खाना यहीं से ही क्यों बाहर आता है, जहर दिया जाता है तो जहर अगर कोई खा ले तो उसे उल्टी की दवाई क्यों दी जाती है, इसके अंदर जब एच सी एल भरा होता है तो वो फिर हमारे बॉडी को जलाता क्यों नहीं है। फिर इसके बाद में हमारा गॉल ब्लैडर क्या काम आता है, बाइल जो है ना, बाइल जूस वो क्या काम करता है, लीवर क्या काम करता है हमारा, पेनक्रियाज ये छोटा सा पोर्शन है, पेनक्रियाज हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है, इनसे कौन कौन से जूस रिलीज होते हैं, सिक्रेशन होता है। उसके बाद हमारा खाना मेजेंट्री से होते हुए फिर हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में विली लाइक स्ट्रक्चर होती है। फिर वहाँ से हमारा जब खाने का फूड का एब्जॉर्प्शन होता है तो फिर बड़ी आंत में यानी लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, वहाँ पर क्या काम होता है। फिर वहाँ से भी जो बच जाता है फिर हम उसको क्या कर देते हैं, एक्सक्रीट कर देते हैं। तो ये हमारा बेसिकली एक ह्यूमन की digestion सिस्टम के अंदर ये हमारा एक तरह से सब कुछ यूज़ होगा। और हम इसको टॉपिक वाइज पढ़ेंगे ताकि आपको रटना नहीं पड़े कि कहाँ पर सर बॉडी के किस पार्ट में क्या क्या चीज़ें होती है और कैसे कैसे हमारी बॉडी की फंक्शनिंग होती है। तो सबसे पहले हम बात करें माउथ की, तो मुंह के अंदर हमारे दो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, एक होता है हमारे टीथ, एक होता है टंग। तो अगर हम टंग की बात करें तो हमारी टंग जो ह्यूमन के अंदर होती है वो किससे होती है, पीछे से जुड़ी होती है हमारे मुंह के अंदर। और आपने देखा होगा गिरगिट वगैरह, छिपकली वगैरह, उनकी जीभ बहुत लंबी होती है। एक्चुअली उनकी जीभ लंबी नहीं होती, उनका क्या होता है, जो जीभ होती है, टंग होती है, वो फ्रंट एंड से जुड़ी होती है। तो वो अपनी जीभ को पूरी पीछे से निकाल के बाहर फेंक सकते हैं ताकि उन्हें शिकार करने में क्या हो, ईजिली होती। जो टंग होती है वो बनी किसकी होती है, प्योरली किसकी बनी होती है, मसल्स की बनी होती है, है ना। और टंग के ऊपर हमारे क्या आते हैं, हैविंग टेस्ट बड, यानी कुछ भी हम खाते हैं तो हमें कैसे पता पड़ता है अभी वो खट्टी है, मीठी है, कड़वी है, है ना, स्पाइसी है, ठीक है। तो एक्चुअली स्पाइसी तो कोई टेस्ट होता ही नहीं। तो ये हमारा टंग का डायग्राम है। टंग में जो हमारा आगे का फ्रंट पोर्शन होता है ये तो किसको डिसाइड करता है, भाई कोई भी चीज़ स्वीट अगर आप आगे रखोगे तो आपको पता पड़ेगा कि वो स्वीट है। इसी तरह से अगर टंग के पीछे वाले पोर्शन क्या बताता है, कौन सा टेस्ट देता है हमें, बिटर। और जो साइड के दोनों पोर्शन होते हैं वो देते हैं सोर एंड स्वीट, यानी खट्टे मीठे का हमें एहसास दिलाते हैं। लेकिन जो बीच का पोर्शन है वहाँ पे कोई टेस्ट बड नहीं होती, यानी वहाँ से किसी भी तरह का कोई टेस्ट का हमें पता नहीं बढ़ता। और जैसे जैसे आदमी बूढ़ा होता जाता है, यानी एज बढ़ती जाती है, यानी टाइम इंक्रीज होता जाता है, ये टेस्ट बड्स हमारी क्या होती जाती है, रिड्यूस होती जाती है। तो taste buds reducing with time, यानी एज इंक्रीज हमारी टेस्ट बड्स क्या होती जाती है, रिड्यूस हो जाती है। और स्पाइसी जिसको हम कहते हैं, आजकल लोग खाना बहुत पसंद करते हैं स्पाइसी, एक्चुअल में स्पाइसी कोई टेस्ट है ही नहीं, है ना। स्पाइसी का मतलब क्या होता है, आपकी जो सेल्स हैं, है ना, इसकी जो टंग की वो क्या हो रही है, स्लो बर्न हो रही है, है ना, it is slow burning of cell. और जब आपको स्पाइसी हो और आपका मुंह जलने लगे तो आप यूज़ क्या करें, वाटर नॉट शुगर, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी बात टंग की। अब हम बात करते हैं टीथ की। टीथ हमारे शरीर में दो तरह के टीथ होते हैं, एक को होते हैं परमानेंट टीथ, दूसरे को हम बोलते हैं टेम्परेरी टीथ। परमानेंट टीथ का डेंटल फॉर्मूला होता है टू वन टू थ्री और टेम्परेरी का होता है two one zero two. Two one zero two का मतलब है कि जो बच्चे होते हैं उसके अंदर प्रीमोलर नहीं होते हैं, है ना। और टेम्परेरी टीथ, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है, टेम्परेरी टीथ नंबर में अंदर कितने होते हैं, ट्वेंटी, है ना। उनको मिल्क टीथ के नाम से भी जान, जाना जाता है और ये तेरह से पंद्रह साल की उम्र तक रहते हैं, उसके बाद में ये टूट जाते हैं। और परमानेंट की बात करें तो आप सबके भी हैं, परमानेंट टीथ होते हैं थर्टी टू, कितने होते हैं नंबर में, थर्टी टू। और ये सब जो सबसे लास्ट में आता है उसको हम क्या नाम देते हैं, एट लास्ट विजडम टीथ, उसको क्या नाम देते हैं, विजडम टीथ। अब आप बात करें अगर डेंटल फॉर्मूला की या टीथ फॉर्मूला की, तो वो होता है टू वन टू थ्री, और ये हो गया हमारे एडल्ट के लिए, परमानेंट टीथ के लिए। तो इसमें जो टू है ये तो शो करते हैं हमारे इंसीजर जो कि आगे के दांत होते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपके लिख देता हूँ, जैसे बत्तीस दांत है तो ये जैसे मान लो कि भाई ये लोअर जो है तो स्टार्टिंग के जैसे तीन हो गए, इसको तो नाम दे दिया हमने मोलर, फिर जैसे ये दो हो गए तो ये हो गए हमारे प्री मोलर, ठीक है। फिर ये हमारे एक हो गया, ये हो गया हमारा केनाइन, फिर ये हमारे नेक्स्ट के दो हो गए, ये क्या हो गया हमारे इंसीजर। अब सेम वापस यहाँ से ये इंसीजर हो जाएंगे, ये फिर कैनाइन हो जाएगा, ये फिर हमारे दो प्री मोलर हो जाएंगे और ये मेरे क्या हो जाएंगे, मोलर हो जाएंगे। तो ये एक तरह से मेरे लोअर जो सेम इसकी कॉपी होगी अपर जो, तो इसको हमने क्या नाम दे दिया हमारे dental formula two one two three divide by two one two three. इसमें आप काउंटिंग करोगे तो कितना है, three plus two plus one plus two, यानी कितना हो गया एट, यानी एट इधर, फिर वापस एट का रिपीटेशन सिक्सटीन, और सिक्सटीन को जो मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, यानी ऊपर वाले जो के लिए, तो ये क्या हो जाएगा थर्टी टू। तो इसके अंदर जो क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भाई ह्यूमन के जो टीथ है उनके अंदर क्या होता है, केनाइन होते हैं चार, एक ये केनाइन हो गया और एक इधर भी होगा दो, और सेम ऐसे दो हमारे क्या होंगे ऊपर। तो जो केनाइन की प्रेजेंस है वो ये बताता है कि ह्यूमन कैसा है, हमारा मांसाहारी प्रवृत्ति का, यानी कॉर्निवोरस है, क्योंकि जो केनाइन टीथ है वो हर्बीवोर्स के अंदर नहीं पाया जाता है।
अब बात करें टीथ की, टीथ के ऊपर हमारे क्या होती है, एक लेयर होती है, उसको लेयर को हमने क्या नाम दिया, एनिमल दे दिया। और ये क्या होता है, हमारा हार्डेस्ट मैटर होता है बॉडी का, ये हार्डेस्ट सबस्टेंस ऑफ क्या होता है बॉडी का, यानी अपने शरीर का सबसे कठोरतम पार्ट कौन सा होता है, वो हमारा होता है एनिमल, ठीक है। अगर एनिमल को अपन क्या करेंगे, ज़्यादा रब करेंगे, है ना, दांतों से तो लोग घिसते हैं ना, दांत से दांत घिसते हैं, यानी एनिमल को अगर रिड्यूस होगा तो फिर वहाँ पे उसको उन, उन लोगों को किसकी प्रॉब्लम होगी, सेंसिटिविटी की। तो ज़्यादा हमें एनिमल को रब नहीं करना चाहिए। अब बात करें हम कि इसके एग्जाम्पल की, तो जो एलिफेंट का जो टीथ होता है जो कि बाहर निकला रहता है, है ना, वो एक तरह से क्या है, कन्वर्जन ऑफ क्या है, इंसीजर। और जो रेट यानी चूहे, एक तो इनको क्या बोलते हैं, रोडेंट बोलते हैं, इनके क्या होती है, दांतों की लेंथ क्या होती है, बढ़ती रहती है, बहुत जल्दी बढ़ती है इनके, इसलिए क्या करते हैं, कुतरते रहते हैं। कुतरने रहते से क्या होता है, इनके दांत क्या होते हैं, लिमिटेड साइज के बने रहते हैं। अगर ये कुछ चूहे जो हैं अगर कुतरना बंद कर दे तो ये अपने दांतों की वजह से ही मर जाएंगे, क्योंकि इतने इनके दांत बढ़ जाएंगे और इनका मुंह ही बंद नहीं होगा, ठीक है। ह्यूमन के अंदर भी जो एनिमल है हमारा, इसकी जो लेंथ है दांतों की वो बढ़ती रहती है टीथ की, लेकिन हम भी क्या रेगुलर बोलते हैं, खाते हैं, तो वो हमारी रेगुलर क्या होती है, उतनी घिसता रहता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे टंग के बारे में, यानी एक तरह से माउथ के बारे में। अब माउथ में हमारे एक क्या होता है, टंग, टंग पे हमारे क्या होता है, लार, लार को यानी सेलेवरी, यानी उसके ऊपर एक होती है सेलिवरी ग्लैंड। तो पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं पूरी कि एलिमेंट्री कैनाल क्या होती है। एलिमेंट्री कैनाल के बाद जब हम digestive system की बात करेंगे, है ना, तो हम उसमें बात करेंगे भाई इसके ऊपर सेलिवरी ग्लैंड पे जैसे टाइलिन हमारा एंजाइम होता है, तो वो हमारा कार्बोहाइड्रेट को क्या करता है, डाइसेकेराइड के अंदर कन्वर्ट करता है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है, पूछ लिया जाता है लार के अंदर क्या होता है, लार के अंदर लाइसोसोम होता है, तो वो हमारे क्या काम करता है। तो पहले हम इसकी एलिमेंट्री कैनाल के बारे में सब कुछ पढ़ लें, उसके बाद तो एलिमेंट्री कैनाल में ये तो हो गया हमारे माउथ की बात। हम अब इसकी नेक्स्ट बात करेंगे माउथ, इसकी यूवुला की, कि भाई यूवुला क्या होता है। तो आज के लिए इतना काफ़ी, ये हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर था। मेरा नाम धर्मेंद्र, और अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपका यही सपोर्ट जो है मुझे पढ़ाने के लिए मुझे मोटिवेट करेगा। Thank you once again. और हम नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे यूवुला क्या होता है, एपिग्लोटिस कैसे काम करता है, हमारा एसोफेगस क्या होता है, म्यूकस, गॉल ब्लैडर, इनके बारे में हम नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे। Thank you.